गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। Today is thirty first of December 2022 और डे है सैटरडे, लास्ट डे है इस मंथ का और लास्ट ही डे है पूरे ईयर का। फिर जो वो 2023 जो वो स्टार्ट हो जाएगा। तो लास्ट टाइम हमने जो वो एक model test paper जो सैम्पल पेपर बोर्ड से आता है वो जो हमने फिफ्थ क्लास के लिए जो पूरा डिस्कस किया था। तो इस बार जो वो हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास एट्थ के लिए, पूरा डिस्कस करेंगे कि क्या जो वो इस बार पैटर्न जो वो चेंज तो नहीं हुआ है कुछ, कैसे कैसे क्वेश्चन जो वो आपको पूछे जाएँगे, किस टाइप का जो आपका पेपर होगा, क्या पैटर्न जो वो इस बार रहने वाला है। तो चलिए फिर ज़्यादा देरी ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे लिखा भी है model test paper class eighth subject mathematics और मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे लिखा है हंड्रेड, टाइम मिलेगा three hour, all question compulsory है, सभी क्वेश्चन आपको करना पड़ेंगे। नेक्स्ट लिखा है यहाँ पे question paper divided five section में डिवाइड है। सेक्शन ए में जो वो आपको थर्टी मल्टीप्लिकेटिव चॉइस क्वेश्चन जो वो मिलने वाले हैं एक मार्क्स की, और बी सेक्शन में जो आपको दस फिलअप्स मिलने वाले हैं वो भी वन मार्क्स के आपको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट है सी पार्ट में जो आपको टेन क्वेश्चन होंगे जो कि दो दो नंबर के होंगे, और डी सेक्शन में आपको दस क्वेश्चन होंगे जो तीन मार्क्स के होंगे, और लास्ट ई सेक्शन में जो वो दो ही क्वेश्चन होंगे और वो दो क्वेश्चन होंगे पाँच पाँच नंबर के, और टोटल हो गया आपका हंड्रेड मार्क्स। तो चलिए देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन है। आ, इस वीडियो को जो वो जो सैनिक स्कूल की तैयारी कर रहे हैं या बोर्ड की जो वो बोर्ड से पेपर आएगा तो जो भी एट्थ क्लास में है वो तो आ, इसको इस वीडियो को जो पूरा देखिए। बाकी सैनिक स्कूल के लिए आ, जो सिक्स्थ के लिए या जो नाइन्थ क्लास के लिए जो वो देना चाहते हैं, अभी आठ तारीख को मेरे ख्याल से एग्ज़ाम है अगले मंथ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में, एट तारीख को संडे है उस दिन, उस दिन जो आपका एग्ज़ाम है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा क्योंकि उसमें भी MCQs पूछे जाएंगे, ठीक है। इसमें भी हम लोग जो वो पहले तो MCQs डिस्कस करेंगे, बहुत सारे हैं, कुछ फिलअप्स हैं, तो काफ़ी कुछ यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को जो वो पूरा देखिए, कॉपी पेंसिल लेकर के बैठेंगे तब जो वो बहुत अच्छा रहेगा। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि आ, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों ही देख सकते हैं कि हिंदी इंग्लिश दोनों ही यहाँ पे बाई लैंग्वेज मतलब कि यहाँ पे जो गिवन है बाइलिंगुअल, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि माइनस फाइव ओवर नाइन का योज्य प्रतिलोम है, ठीक है। तो योज्य प्रतिलोम क्या होता है, देखिए योज्य प्रतिलोम का मतलब होता है इंग्लिश में एडिटिव इनवर्स, यहाँ पे लिखा भी होगा। इंग्लिश में जो वो किस साइड लिखा है, एक मिनट देखते हैं ज़रा।
अच्छा यहाँ तो इसके साथ ही लिखा है, बाकी क्वेश्चन नंबर फाइव का, लेकिन फर्स्ट का जो यहाँ पे, हाँ शायद इस साइड होगा, यस यहाँ पे देखिए additive inverse of minus five over nine. देखिए एडिटिव इनवर्स जो होता है वो जो वो काफ़ी ईजी होता है। एक होता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, एक होता है एडिटिव इनवर्स। अब क्वेश्चन को आप पढ़िए देखिए, क्योंकि सैंपल पेपर है, आपको जो वो एडिटिव इनवर्स भी पूछा जा सकता है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आपको इस इससे रिलेटेड बातें जो वो पता होनी चाहिए। तो एडिटिव इनवर्स जब भी हम देखते हैं तो आ, आप देखेंगे कि इस नंबर में जो वो हम लोग क्या प्लस करें कि वो जो वो जीरो हो जाए, इसको बोलते हैं एडिटिव इनवर्स। जबकि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो वो उल्टा होता है, ये बोलता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कि इस नंबर को जो वो किससे मल्टीप्लाई करें कि वो वन हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो इसने बोला है एडिटिव इनवर्स, तो हम लोग देखेंगे कि माइनस फाइव ओवर नाइन में आ, क्या प्लस करें कि वो जो वो जीरो हो जाए। देखिए जब माइनस में है तो आप इसको प्लस का कर दीजिए, क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो जाता है और सेम नंबर जो वो जीरो हो जाएगा। जैसे मैं बोलूँ माइनस वन का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, प्लस वन होगा, क्योंकि दोनों को जो वो माइनस करके वो एक प्लस का एक माइनस का है, सेम नंबर है, तो जीरो आ जाएगा। तो वन का एडिटिव इनवर्स माइनस वन और माइनस वन का वन हो गया, बिल्कुल सेम ऐसे ही माइनस फाइव ओवर नाइन का हो जाएगा फाइव ओवर नाइन। तो यहाँ पे फर्स्ट ए जो ऑप्शन है वो जो बिल्कुल सही ऑप्शन है, आ, बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। आपको जो वो यहाँ पे ध्यान नहीं देना है ज़्यादा। देखिए यहाँ पे माइनस फाइव ओवर नाइन है, अगर मैं फाइव ओवर माइनस नाइन भी लिखता हूँ तो भी ठीक है, ठीक है, क्योंकि ये, ये जो माइनस है यहाँ पे ये बीच में भी रख सकता है, ये जो ऊपर भी रख सकता है, लेकिन इसका एक्चुअल में मतलब जो वो कुछ भी नहीं है। ये बोल रहा है कि माइनस फाइव ओवर नाइन, या इसका मतलब है बीच में रख लो फाइव ओवर नाइन, या आप नीचे ले जाओ माइनस, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है इससे, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा A, first option will be the right answer. Question number second देखिए, अच्छा सेकंड भी इसी साइड है, यस। देखिए समीकरण दिया है y plus three equal to ten में जो वो चर क्या है, तो इंग्लिश में देखिए इसने पूछा है चर को बोलते हैं वेरिएबल, तो इसने बोला है कि इक्वेशन है y plus three equal to ten, तो वेरिएबल कौन सा है, वेरिएबल y है, जो ए से लेकर के जेड तक कोई लेटर ऐसे गिवन होगा स्मॉल में, ठीक है। तो वो जो वो वेरिएबल है इस इक्वेशन में, अगर मैं इसकी वैल्यू निकालूं तो y की वैल्यू हो जाएगी, ये जो तीन है ना यहाँ पे प्लस है, तो ये दूसरी साइड जाएगा और माइनस कर जाएगा, तो ये बन जाएगी y की वैल्यू सेवन, तो y की वैल्यू सेवन आ गई, ठीक है। लेकिन इसने सिर्फ वेरिएबल पूछा होता, अगर पूछा होता वैल्यू ऑफ वेरिएबल तो सेवन होता, जबकि इसने बिल्कुल सिंपल पूछा है वेरिएबल कौन सा है, तो y वेरिएबल है, तो three option will be the right answer. Question number three देखिए, किसी बहुभुज के बाह्य कोणों का योग क्या होता है। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन। देखिए बहुभुज बोला, बहुभुज मतलब कि पॉलीगन हो गया, ठीक है, बहुत सारी भुजाएं हैं पॉलीगन। तो देखिए कोई भी फिगर हो, जैसे वो ट्रायंगल हो, ठीक है, चाहे वो क्वाड्रिलेटरल हो, कोई सा भी हो, चाहे वो पेंटागन हो, चाहे वो हेक्सागन हो, ठीक है, तो उनके जो बाहर वाले जो एंगल होते हैं ना, वो जो बिल्कुल सेम रहता है। आप बोलेंगे सभी फिगर अलग अलग है।
फिर ये सेम कैसे हो जाता है? तो सेम ये ऐसे होता है जैसे इसको जब ऐसे मैच करते हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे, तो इसको जो ऐसे देखा जाता है। इसमें जो यहाँ पे ये जो एंगल है वो जो वो कुछ इस तरह से देखे जाते हैं, ए वाला एंगल, ए वाला, ए वाला, तो ए वाला और ए वाला इन सबको प्लस करेंगे, ये है बाहर वाला एंगल, तो इन सब का ही 360 आता है, इन सब का ही 360 आता है। जबकि जो आंतरिक जो इंटीरियर एंगल है उनका आपको पता है कि ट्राइंगल का 180 होता है, क्वाड्रिलेटरल का 360 होता है। वैसे जो आपने सिलेबस में आगे पढ़ा होगा फार्मूला कि पाँच फिगर का कैसे निकालेंगे, सिक्स फिगर का कैसे निकालेंगे, वो आप पढ़ के जाइएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 360। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, समानांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को डैश करते हैं। देखिए समानांतर चतुर्भुज है, पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम होता है ऐसे, ठीक है, ये है पैरेललोग्राम, ये वाला एंगल और ये वाला इसमें बिल्कुल सेम रहेगा, ठीक है, और अपोजिट जो हमारी साइड्स है वो जो वो इक्वल रहेगी, क्योंकि पैरेलल है तो इक्वल तो होंगी ही, ठीक है। तो इसने बोला कि जो डायगोनल है, तो डायगोनल मैंने बना दिया यहाँ पे, ठीक है। तो डायगोनल जो वो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है एक परपेंडिकुलर टू वन अनदर, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, तो परपेंडिकुलर तो मुझे नहीं लग रहा है, देखिए एंगल जो वो यहाँ पे कुछ और ही बन रहा है, 90 डिग्री तो मुझे नहीं लग रहा है, ठीक है। बाइसेक्ट ईच अदर, बाइसेक्ट का मतलब है दोनों जो वो एक दूसरे को जो वो बिल्कुल समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट तो करते ही हैं, लेकिन समद्विभाजित, तो यहाँ पे जो बिल्कुल आ, सही आंसर है हमारा वो हो जाएगा बाइसेक्ट ईच अदर, ठीक है। आप जो उसको प्रूफ भी कर सकते हैं, आपने जो इसका प्रूफ भी जो पढ़ा होगा कि यहाँ पे जो वो जैसे यहाँ से ओ से ए तक जो वो जितनी है उतनी ही जो वो ए से बी तक है, ठीक है। कुछ इस तरह से आपने जो वो पढ़ा होगा कि जो वो बाइसेक्ट ईच अदर करते हैं, तो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा था, क्वेश्चन नंबर फोर था, क्वेश्चन नंबर फाइव इस साइड था, देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पूछा है एटी वन का वर्गमूल, वर्गमूल मतलब कि स्क्वायर रूट पूछ रहा है, अनरूट है, एटी वन के ऊपर अनरूट है, यहाँ पे टू होता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर क्यूब रूट होता तो यहाँ पे जो वो इसकी जगह तीन होता। तो यहाँ पे एटी वन, एटी वन किसका स्क्वायर होता है, ठीक है, नाइन का होता है, तो nine will be the right answer. आपको जो वो कम से कम थर्टी तक जो वो ये पता होना चाहिए। पाँच का घन पूछ लिया, पाँच का क्यूब पूछ लिया, पाँच का क्यूब का मतलब है पावर, और यहाँ पे हमने जो वो पावर्स कंसेप्ट जो वो एक पढ़ा था कि पावर क्या बोलती है, पावर बोलती है कि ये जो बेस है इसको थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, जितना भी पावर में होगा, तीन है तो तीन बार मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, उसी नंबर को पाँच को ही, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ए। एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं तो सबको बच्चे बच्चे को पता होता है, थाउजेंड मीटर होते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसे पूछा जाए, उल्टा पूछ दिया कि एक मीटर में हाउ मैनी किलोमीटर, कितना किलोमीटर होता है, तो आइए उल्टा हो जाएगा, वन ओवर थाउजेंड हो जाएगा, और वन ओवर थाउजेंड को आप डेसिमल में zero point zero zero one बोल सकते हैं, ठीक है। कुछ इस तरह से आप सभी जो यूनिट है, जैसे किलोमीटर है, फिर मीटर है, फिर जो वो सेंटीमीटर है, फिर मिलीमीटर है, ये जो जैसे ये सबसे बड़ा है, ऐसे जो आपको इसके बीच में थाउजेंड होता है, इसके बीच में हंड्रेड है, इसके बीच में टेन है, ऐसे जो आपको कन्वर्सन जो वो सभी का पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट में जो रेशो से रिलेटेड क्वेश्चन है कि रुपीज़ पाँच का रुपीज़ टेन से। अब देखिए यहाँ पे जो ध्यान देना है कि रेशो बिटवीन टू लिखा है ना, टू लिखा होता है बीच में, इसके आगे जो होता है वो न्यूमरेटर में लिखना होता है, बट यूनिट सेम होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि यहाँ पे रुपीज़ में है, यहाँ पे पैसे में है। तो इस केस में आप जो वो सबसे पहले इन दोनों का यूनिट सेम कर लीजिए। जैसे मान लो टेन पैसे दिए है तो आप टेन पैसे को रुपीज़ में चेंज कर लीजिए, या यहाँ पे पाँच रुपीज़ है तो पाँच रुपीज़ को पैसे में चेंज कर लीजिए, दोनों को सेम यूनिट रखिए, फिर जो वो आप डिवाइड करिए, रेशो में लिखिए। जैसे यहाँ तो चलो यूनिट सेम है, रुपीज़ ही है दोनों का, तो जो पहले है वो ऊपर होगा, जो टू के बाद है वो जो वो नीचे लिखना है, ठीक है, डिनोमिनेटर। तो यहाँ पे अगर फाइव रेशो टेन होता वो भी सही होता, फाइव रेशो टेन है नहीं ऑप्शन में तो इसको काट दिया इन्होंने सिंपल फ्रैक्शन में, वन वन जा और टू जा फाइव वन टू, ठीक है, one ratio two is the right answer, ठीक है। ध्यान दीजिए यहाँ पे टू रेशो वन नहीं होगा, क्योंकि मैंने बोला जो पहले है वो न्यूमरेटर है और टू के बाद है वो डिनोमिनेटर है, ठीक है। तो इसको लिखेंगे फाइव रेशो टेन या one ratio two, first will be the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर कौन सा था, एट, और यहाँ पे थर्टीन आ गया, मतलब कि इस साइड है कुछ एट नाइन, देखिए नाइन, यस नाइन वाला जो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है लाभ परसेंटेज, प्रॉफिट परसेंटेज के फार्मूले आपको पता होने चाहिए। आपको यहाँ से जो वो सैनिक स्कूल या नवोदय स्कूल जो भी होते हैं उन यहाँ से क्वेश्चन जो वो जरूर बनता है। तो लाभ परसेंटेज में जो वो लाभ और मल्टीप्लाई हंड्रेड और साथ में जो वो यहाँ पे होता है क्रय मूल्य, कॉस्ट प्राइस। अगर आपको जो वो यहाँ पे लाभ परसेंटेज की जगह जो वो, अच्छा इसका जो आंसर है वो क्रय मूल्य हो जाएगा। क्रय मूल्य जो वो यहाँ पे हम लोग रखते हैं, क्रय मूल्य मीन्स कॉस्ट प्राइस जो होता है, ठीक है। अगर आपको हानि परसेंट पूछ लिया तो यहाँ पे लाभ की जगह जो वो हानि हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पे प्रॉफिट की जगह जो वो लॉस हो जाएगा, यहाँ पे लॉस रखेंगे। तो ये जो वो हमारा फार्मूला होता है। देखिए जब परसेंटेज निकालनी होती है, आपको प्रॉफिट पूछा तो प्रॉफिट को मल्टीप्लाई करिए हंड्रेड से और डिवाइड करिए कॉस्ट प्राइस से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसी परिमेय संख्या लिखिए जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि कोई रैशनल नंबर बताइए, ठीक है, डज नॉट हैव रेसिप्रोकल, जिसका रेसिप्रोकल नहीं होता है। देखिए उसका रेसिप्रोकल नहीं होगा जो नॉट डिफाइन बन जाएगा, जो परिभाषित होगा, जो अनंत हो जाएगा, जिसको आप इन्फिनिटी बोलते हैं। अब देखिए अगर मैं जीरो को देखूं, रेसिप्रोकल व्युत्क्रम का मतलब उसका उल्टा करिए, जैसे जीरो है, सबके नीचे वन है तो जीरो के नीचे भी वन है। अगर मैं इसका जो रेसिप्रोकल करूं तो वन ओवर जीरो हो जाएगा और वन ओवर जीरो का मतलब जो वो इन्फिनिटी होता है। तो जीरो एक हमारी एक ऐसी संख्या, अच्छा यहाँ पे वन है, वन को भी देखिए जरा, और वन अपॉन वन तो वन अपॉन वन का जो वो वन अपॉन वन ये तो सेम ही रहेगा, ठीक है। और माइनस वन का देखिए माइनस वन अपॉन वन तो मैंने बोला था कि इसका जो कोई चेंज नहीं आएगा व्युत्क्रम, तो माइनस वन तो ये माइनस वन ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे तो चलो अपोजिट पूछा है, क्योंकि अपोजिट में जो वो ये ऊपर जाए चाहे नीचे चले जाए, ठीक है। तो माइनस वन को माइनस चाहे माइनस यहाँ पे हो तो माइनस वन ही रहेगा, ठीक है। तो हमारे इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा जीरो, क्योंकि देखिए वन का वन के नीचे वन है तो इसका उल्टा करेंगे तो वन आ रहा है, लेकिन आ तो रहा है कुछ ना, इसने पूछा कि इसका जो वो कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं मतलब कि नॉट डिफाइन है, उसको सॉल्व नहीं किया जा सकता, तो वो इन्फानाइट है, तो जीरो का उल्टा नॉट डिफाइन होता है, इन्फिनिटी होता है। <clears throat> माइनस वन है, माइनस वन का भी माइनस वन ही रहेगा। इन अगर पूछा जाए सेम किसका आता है तो सेम वन और माइनस वन दोनों का जो वो ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> चतुर्भुज का नाम इसने पूछा है जिसके विकर्ण जो वो बराबर होते हैं। देखिए समचतुर्भुज का मतलब है, और जो रोम्बस होता है जिसकी सभी जो साइड है वो तो इक्वल है, लेकिन एंगल की बात नहीं हो रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे रोम्बस की अगर हम बात करें, देखिए इनके इनके बीच में जो अगर हम बात करें कि है तो क्वाड्रिलेटरल ही सभी, जैसे ये भी है क्वाड्रिलेटरल, ये भी क्वाड्रिलेटरल है, सभी क्वाड्रिलेटरल है, काइट भी क्वाड्रिलेटरल है, लेकिन इनके बीच में अगर जो डायगोनल है वो आपस में जो बाइसेक्ट कर जाएँ तो वो जो वो आ, उनकी जो साइड है ना आपस में वो जो वो स्क्वायर या रेक्टेंगुलर के जैसे वो दिखेगा फिर। इसका मतलब वो जो उसकी जो साइड होगी, सॉरी उसके जो डायगोनल होंगे वो बराबर हो जाएँगे। लेकिन इसमें पतंग को तो हम पतंग के जैसे देखेंगे तो उसमें डायगोनल सेम नहीं होंगे, लेकिन जो आयत है हमारी इसमें डायगोनल जो बिल्कुल बराबर रहते हैं, और जो हमारा स्क्वायर है इसमें भी डायगोनल बराबर रहते हैं, ठीक है। लेकिन तो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा रेक्टेंगल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, फोर और सेवन पी का गुणनफल, तो four multiply by seven P करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई फोर सेवन जो होता है ट्वेंटी एट, तो ये ट्वेंटी एट पी हो जाएगा। मल्टीप्लाई आप कर सकते हैं लेकिन इसको प्लस या माइनस नहीं किया जा सकता। <clears throat> वृत्त का क्षेत्रफल पूछ लिया, area of circle pi r square होता है, टू पाई आर जो उसका सरकमफ्रेंस परिधि होती है, ठीक है। One by two pi r जो वो one by two pi r क्या होता है, पाई आर, ठीक है, हाँ ये ऐसे ही जो इसने दिया है। नेक्स्ट है, यदि घन की भुजा जो फोर सेंटीमीटर है तो घन का आयतन क्या होगा। देखिए घन में जो वो सिक्स फेसेस होते हैं और आठ जो वो इसमें वर्टेक्स वर्टिसेस होते हैं, और जो एजेस होते हैं वो ट्वेल्व होते हैं, आपको पता होगा। इसने पूछा फोर उसकी साइड है, तो जो घन का आयतन होता है ना, जो वॉल्यूम होता है, वो करते हैं हम area of base multiply height करते हैं। तो इसमें तो सभी बेस भी बराबर है, हाइट भी वही है, तो साइड का क्यूब हो जाएगा, side multiply side multiply side. तो फोर का क्यूब क्या होता है, फोर का क्यूब होता है four multiply four multiply four, four four जा सिक्सटीन, फोर जा सिक्सटी फोर सेंटीमीटर क्यूब जो उसका आंसर हो जाएगा। ध्यान दीजिए यहाँ पे सेंटीमीटर है तो आयतन जो वो जो वॉल्यूम है वो क्यूब में निकलेगा, ठीक है। तो आपको जो कंफ्यूज करके ऐसे दे सकता है सिक्सटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर, आपको उस पर नहीं जाना है, ठीक है, क्यूब पर ही जाना है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में लिखा है कि थ्री का की पावर माइनस टू का मान कितना होगा। देखिए थ्री की पावर माइनस टू का मतलब है इसको जो वो थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा। जैसे पावर जो वो माइनस में रहती है तो आपको जो इसका मतलब है कि वो जो डिनोमिनेटर से ऊपर उठ करके आया है, इसका मतलब है वन अपॉन थ्री की पावर टू, ठीक है। जब वो ऊपर जाता है तो पावर माइनस अब हो जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब हो जाएगा थ्री का स्क्वायर होता है वन अपॉन नाइन हो जाएगा, थ्री थ्री जा nine, one over nine is the right answer. Next है A square minus B square के गुणनखंड क्या है। ये सीधा फार्मूला पूछ लिया इसने, आइडेंटिटीज जिसको आप जो वो पढ़ते हैं, A square minus B square, तो ए जो होता है ए प्लस बी और एक जो वो ए माइनस बी, ठीक है। आपने जो वो पढ़ा होगा A X square minus Y square जो किसके बराबर होता है, तो X plus B sorry X plus Y और एक्स माइनस वाई, एक बार प्लस एक बार माइनस, तो second is the right answer. आपको सभी फार्मूले पता हो यहाँ पे, एक्स माइनस वाई का क्यूब पता हो, एक्स प्लस वाई का क्यूब पता हो, ठीक है, और स्क्वायर तो पता होगा ही आपको। नेक्स्ट है the factor of seven A square plus fourteen A, तो यहाँ पे फैक्टर पूछ लिया हमें। फैक्टर का मतलब है इनकी जो वो ब्रेक कर दीजिए, जो जैसे फिफ्टीन को मैं थ्री और फाइव लिख सकता हूँ, थ्री मल्टीप्लाई फाइव, तो वैसे ही इनके जो फैक्टर कर दीजिए। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करके चेक कर लेते हैं। अगर देखिए यहाँ पे अगर मैं सेवन जो वो कॉमन ले लूँ, सेवन इसमें और ए भी है कॉमन शायद, तो सेवन ए जो वो मैंने बाहर ले लिया। यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे सेवन ए बाहर ले लिया तो एक ही अंदर बच गया, और यहाँ पे सेवन बाहर ले लिया तो टू बचा है, ठीक है, प्लस टू, और यहाँ पे ए तो बाहर ले लिया है तो ए प्लस टू हो जाएगा, seven A A plus two, तो second will be the right answer. इसमें कोई फैक्टर नहीं निकालने थे, बिल्कुल सिंपल था। योगफल पूछ लिया इसने यहाँ पे A B minus B C, ठीक है, तो इसका योगफल करना है। देखिए A B minus B C plus लिख दिया मैंने, ठीक है, B C minus C A और plus C A minus A B, ठीक है। <clears throat> तो A B C A B cancel, क्योंकि एक प्लस का एक माइनस का है, ठीक है। और बी सी देखिए बी सी प्लस का है माइनस का है कैंसिल, सी ए प्लस तो ए तो जीरो हो गया, ठीक है, zero will the right answer. Question number twenty six देखिए, यहाँ पे गुणनफल पूछा, मैंने बोला गुणा आप कर सकते हैं, गुणा आप कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे फोर टू जा हो गया एट, तो एट तो हो गया, ठीक है, एट वाला ऑप्शन जो वो सही हो जाएगा, ट्वेंटी वाला कैंसिल हो गया, देखिए। और ए जो वो कितने टाइम से देखिए, ए जो वो यहाँ पे ट्वेंटी टू है, यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स है और यहाँ पे टू है, ठीक है। तो ए मल्टीप्लाई हुआ यहाँ पे, तो यहाँ पे ए कितने हो गए, ठीक है, ए हो गए हमारे पास ट्वेंटी टू और टू कितना हुआ, ट्वेंटी फोर हो गया, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी सिक्स कितना हो गया, twenty four and twenty six, तो ये मेरे ख्याल से फिफ्टी हो गया, ठीक है। तो एट ए की power fifty will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे पूछा है इसने मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, देखिए जो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था। तो माइनस थर्टीन ओवर नाइनटीन को मैं किससे मल्टीप्लाई करूँ कि वन हो जाए, तो एक्चुअल में इसका जो यहाँ पे जो इन्वर्स होता है ना, वो जो हमने पहले पढ़ा अभी व्युत्क्रम जिसको बोला हमने, ठीक है, जो उल्टा हम लोग कर देते हैं, तो वो जो वो यहाँ पे लिखते हैं, तो इसका लिख दूंगा मैं नाइनटीन ओवर माइनस थर्टीन, ठीक है, क्योंकि अच्छा इस माइनस की कोई प्रॉब्लम नहीं है, माइनस नीचे लगाओ चाहे ऊपर लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे भी इसने नीचे लिखा हुआ देखिए नाइनटीन ओवर माइनस थर्टीन, क्योंकि थर्टीन से थर्टीन कैंसिल, नाइनटीन से नाइनटीन कैंसिल, माइनस से माइनस कैंसिल, क्योंकि माइनस माइनस तो प्लस हो ही जाएगा वैसे भी, तो यहाँ पे वन आ जाएगा, तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा सेकंड। ट्वेंटी एट पे आते हैं, ट्वेंटी एट कहाँ चला गया, ट्वेंटी सेवन इस साइड तो नहीं है कहीं पे, यस यहाँ पे है twenty eight. Six x twelve के बराबर है तो एक्स जो वो टू आ जाता है। देखिए कैसे, सिक्स एक्स जो वो ट्वेल्व है तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी twelve over six, six two जा twelve, two will be the right answer. Next question number twenty nine, इनमें से कौन सी पूर्ण वर्ग नहीं है? ये नाइन नाइन जा होता है, ये एट एट जा होता है, फोर्टी फाइव नहीं है। लास्ट क्वेश्चन आकृति में वो लाभ सेव ज्ञात करने की प्रायिकता, लाभ सेव क्या हुआ, यहाँ पे लाल होना चाहिए था शायद, तो लाल होगा तो यहाँ पे रेड लिखा होगा आर, देखिए एक है और यहाँ पे दो है रेड, तीन हो गए रेड, चार हो गए रेड, चार, टोटल कितना है, फेवरेबल आउटकम चार है, टोटल आउटकम नीचे लिखेंगे, प्रोबेबिलिटी ऐसे निकालते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, फोर ओवर सेवन जो इसका आंसर हो जाएगा। देखते हैं कैसे कहाँ पे है, थर्टी थर्टी थर्टी, यस। अच्छा यहाँ पे कहाँ चला गया क्वेश्चन, इसके ऑप्शन कहाँ चले गए, हाँ यहाँ पे देखिए four over seven, second will be the right answer. ठीक है, रेड एप्पल ही पूछा था इसने, देखिए रेड एप्पल। तो ऐसा करते हैं कि सेक्शन बी को जब हम लोग नेक्स्ट पार्ट से डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Okay, thank you and have a nice day.